हेलो स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट Natural Resources Coal और Petroleum के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ और वाटर इन Natural Resources के बारे में ऑलरेडी डिटेल में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आज हम Coal and Petroleum से शुरू करेंगे। Coal and Petroleum जो है इनको Fossil fuels कहा जाता है। Fossil fuels क्यों? क्योंकि ये बनते हैं from the degradation of biomass of plants and animals, ठीक है। तो इसीलिए इनको Fossil fuels कहा जाता है। फॉसिल्स डेड रिमेन्स हैं क्योंकि ये प्लांट्स और एनिमल्स के, ठीक है। अच्छा, Coal और Petroleum Natural Resources हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट Energy sources हैं। क्या है? Energy sources, ठीक है। Coal is used as a fuel in homes, industries, ठीक है। सो Coal का यूसेज होता है एज Fuel, ठीक है। इसको हम यूज कर सकते हैं टू जनरेट Electricity. ये यूज होता है, अ, थर्मल पावर प्लांट्स में। Coal का यूज होता है Electricity जनरेट करने के लिए। इसके अलावा जो Petroleum प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि Petrol हो गया, Diesel हो गया, इनको यूज किया जाता है ट्रांसपोर्ट में, टू रन स्कूटर्स, व्हीकल्स, इन सब में यूज होता है ना Petrol Diesel ये सारा। और Kerosene हो गया, LPG हो गए, ये भी क्या है, Petroleum से ही ऑब्टेन होते हैं। LPG की फुल फॉर्म बता सकते हैं हम? It is liquefied petroleum gas. ये भी डोमेस्टिक फ्यूल्स के लिए यूज होते हैं फॉर कुकिंग फूड एक्सेट्रा, ठीक है। जब से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ है, इंडस्ट्रीज बनी है, जो एनर्जी का यूसेज है वो बहुत ही इंक्रीज कर रहा है ताकि हमारी बेसिक नीड्स को फुलफिल कर सके। क्या? फूड की कुकिंग जैसे कि, ठीक है, and for the manufacture of goods जिन पर हमारी लाइफ डिपेंड करती है, तो एनर्जी का कंजम्पशन और ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। और ये सब एनर्जी नीड्स कौन, अ, फुलफिल कर रहा था अभी तक? अभी तक कौन फुलफिल करता आ रहा है? वो है Coal and Petroleum रिजर्व्स, ठीक है। लेकिन हम लोगों को जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है वो क्या है कि ये जो रिसोर्सेज हैं ये लिमिटेड है, ठीक है। तो उसके लिए हमें ये सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि Coal Petroleum बनते कैसे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि they are form by degradation of biomass, ठीक है। बायोमास का डिग्रेडेशन होगा प्लांट्स या एनिमल्स, तो क्या बनते हैं? Coal and petroleum. So plants के डिग्रेडेशन से Coal और एनिमल्स के डिग्रेडेशन से Petroleum.
ठीक है, buried deep under the earth millions of years ago. तो इसका मतलब बहुत साल पहले, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो पहले जो ये डेड रिमेन्स प्रेजेंट होंगे, they get converted, gradually converted into coal and petroleum. ठीक है, तो इसका मतलब कोल और Petroleum बनने में बहुत टाइम लगता है, ईयर्स लग जाते हैं। ठीक है, कोल हम कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? Coal mines से, जो कि हम अर्थ को डिग करने पर मिल सकता है हमको। Petroleum हमको Oil wells को डिग करने पर मिलता है, ठीक है, डीप इन द अर्थ। जो क्रूड Petroleum ऑयल ऑब्टेन होता है Oil wells से, फिर इसको सेपरेट किया जाता है इनटू फ्यूल्स, और इससे हमें क्या-क्या मिल जाते हैं? LPG, Petrol, Diesel, Kerosene, ये सारी चीजें हमको मिल जाती हैं। ये क्लियर हो गया आपको? अच्छा, अब पास्ट में हम कोल और Petroleum रिसोर्सेज को इतना रैपिडली यूज कर रहे हैं ना कि वो नियर फ्यूचर में खत्म हो जाएँगे। एक एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग जो अगर हम जिस प्रेजेंट रेट ऑफ कंजम्पशन से कंज्यूम कर रहे हैं ना, जो प्रेजेंट रेट चल रहा है कंजम्पशन का, अगर इसी तेजी से हम कंज्यूम करते रहे तो जो Petroleum रिजर्व्स हैं वो 40 साल से ज्यादा के लिए नहीं बचेंगे, और जो कोल रिजर्व्स हैं वो 200 साल तक के लिए बचेंगे। उसके बाद ये एग्जॉस्ट हो जाएँगे, तो फ्यूचर जनरेशन के लिए नहीं बचेंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि they are formed extremely slowly. Fossil fuels हैं, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो जो, अ, प्लांट और एनिमल रिमेन्स थे, बायोमास था जो कि गड़ा हुआ था, वो उसके डिग्रेडेशन से बनते हैं। तो ऑब्वियसली जो नेक्स्ट जनरेशन के लिए फिर और मतलब it will take time, it is a time consuming task. So ये खत्म होना, अ, तो इनका बनना is a very time taking task. ठीक है, तो बहुत ज़रूरी है कि हम इनको कंजर्व करें, सेव करें कोल और Petroleum के रिसोर्सेज को। कैसे? बाय रिड्यूसिंग देयर कंजम्पशन, उनके कंजम्पशन को कम करके। ठीक है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट जो दिमाग में आएगी कि हम इनके कंजम्पशन को कम कैसे करें, कैसे हम Reduce कर सकते हैं इसके कंजम्पशन को। ठीक, तो हमें पता है कोल Electricity बनाने के लिए यूज करता है, तो अगर हम Electricity सेव कर लेंगे तो हम कोल का कंजम्पशन ऑटोमेटिकली सेव कर लेंगे। ठीक है, हमें पता है Petroleum प्रोडक्ट से Kerosene और LPG बनते हैं जो कि कुकिंग में यूज होते हैं, Petrol और Diesel बनते हैं जो कि फ्यूल्स की तरह यूज होते हैं व्हीकल्स में। तो अगर हम इनको सेव करना शुरू कर दें तो हम Petroleum का कंजम्पशन भी कम कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी हम कुछ स्टेप्स डिस्कस कर लेते हैं जिससे कि हम कोल और Petroleum के कंजम्पशन को कम कर सकते हैं।
ये वो स्टेप्स हैं जो हम बचपन से सीखते आ रहे हैं और I guess हर छोटा छोटा बच्चा भी जानता है। ठीक, सबसे पहला ये है कि switch off lights, fans when not in use. जब यूज ही नहीं हो रहे हैं तो क्यों जला के छोड़ना है, ठीक है। तो इससे बहुत सारा Electricity सेव होगा और इनडायरेक्टली Coal सेव होगा। ठीक, नेक्स्ट क्या है, हम इलेक्ट्रिक एफिशिएंट, मतलब हम एफिशिएंट इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज यूज करें। क्या मतलब है इसका? बहुत ऐड आते हैं जो कि आपकी Electricity बचाने के लिए ट्यूबलाइट्स या फिर बल्ब्स जो होते हैं वो आ, उसकी सेल के लिए जो आते हैं एड्स, वो क्या बताते हैं कि हम सी एफ एल, नाम सुना होगा आपने कि कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैम्प्स या फिर फ्लोरेसेंट ट्यूबलाइट्स, इनको यूज करें हम ट्रेडिशनल फिलामेंट, फिलामेंट टाइप वाले बल्ब्स को ना यूज करके। ठीक है, ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो सी एफ एल्स होते हैं ये बहुत कम इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करते हैं as compare to this type filament type electric bulbs for, for producing same amount of light. दोनों से अमाउंट ऑफ लाइट सेम आएगी, लेकिन ये कम इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करेगा और ये ज्यादा यूज करता है। ठीक है, देन यूज स्टेयर्स। अगर आपको थर्ड फ्लोर तक जाना है, तीन फ्लोर्स तक चलने के लिए, एटलीस्ट तीन फ्लोर्स तक चलने के लिए आप, अ, बिल्डिंग में लिफ्ट का यूज ना करें, सीढ़ियों से जाएँ, जिससे कि Electricity बचेगी। ठीक है, देन प्रेशर कुकर का यूज करें खाना बनाने के लिए, ताकि हम Fuel को सेव कर सकें, जैसे कि Kerosene और LPG. ठीक है, स्टोव्स जो हैं वो गुड क्वालिटी के होने चाहिए, क्यों? ताकि वो फ्यूल्स को बर्न करें टू ऑब्टेन मैक्सिमम हीट। ठीक है, देन नेक्स्ट आता है Solar cookers को यूज करना चाहिए जहां पर भी पॉसिबल हो खाना बनाने के लिए। Then the use of biogas as domestic fuel. Biogas का यूज होना डोमेस्टिक Fuel के तौर पर रूरल एरियाज में एनकरेज करना चाहिए। ठीक है, देन नेक्स्ट क्या हो जाएगा, हम जहां पर भी बाइसिकल्स का यूज कर सकें, अगर शॉर्ट डिस्टेंसेस कवर करने हैं तो हम बाइसिकल्स यूज करें instead of going through our own vehicles. ठीक है, इससे क्या होगा, Petrol सेव होएगा। देन जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो लोकल बस हो गई, ट्रेन्स हो गई, सो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम वो अगर थोड़ा सही हो जाए, सही कर दिया जाए, ठीक है, इम्प्रूव कर दिया जाए ताकि लोग कम्युनिकेट कर सकें इजीली उससे और अपने व्हीकल्स, अपने इंडिविजुअल व्हीकल्स ना लेकर जाए, तो इससे भी बहुत ज़्यादा, अ, Petrol और Diesel सेव होगा।
Then fuel efficient engines of motor vehicles, जो मोटर व्हीकल्स के इंजन्स हैं वो Fuel एफिशिएंट होने चाहिए। उससे क्या होगा, इस तरह से डिजाइन करने चाहिए जिससे कि Petrol और Diesel का कंजम्पशन कम हो जाए। ये कुछ स्टेप्स हैं जिसके थ्रू हम Coal और Petroleum के कंजम्पशन को थोड़ा कम कर सकते हैं, Reduce कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, आपको एक चीज बता दें, जो Coal और Petroleum बेस्ड फ्यूल्स हैं उससे पोल्यूशन भी कॉज होता है। ठीक है, ऐसा मैं कैसे कह सकती हूँ? देखिए, जो Coal और Petroleum है वो हमें पता है किससे बनता है, बायोमास से बनता है, प्लांट्स और एनिमल्स के। ठीक, अब इसमें क्या होगा, कार्बन तो होगा ही होगा, हाइड्रोजन भी होगा ही होगा। अब ऑर्गेनिजम्स के अंदर नाइट्रोजन और सल्फर के भी तो एलिमेंट्स होते हैं। हम्म, तो जब Coal Petroleum बेस्ड फ्यूल्स जैसे कि Petrol, Diesel, इनको जलाया जाता है, बर्न किया जाता है, तो कंबशन से जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो क्या होते हैं, Carbon dioxide, water, Sulphur dioxide और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स बनते हैं। ठीक है। अच्छा, अगर ये combustion insufficient supply of air में हो, मतलब ऑक्सीजन सही तरीके से ना मिले, तो Carbon monoxide भी बनता है। ठीक है, इन सब में सिर्फ एक वाटर है जो कि हार्मफुल नहीं है, हार्मलेस है और हमारे एनवायरनमेंट को अफेक्ट नहीं करता। बाकी सारे प्रोडक्ट्स हार्मफुल हैं and they pollute the environment. कैसे? जो Sulphur dioxide है वो लंग्स को अफेक्ट करता है, ब्रोंकाइटिस कॉज करता है जो कि एक डिजीज है। इसके अलावा और भी डिजीजेस कॉज कर सकता है। इसके अलावा ये रेन में, अ, मिक्स हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है और क्या प्रोड्यूस करता है, एसिड रेन बनाता है। जब ये एसिड रेन बनती है तो trees, plants, aquatic organisms, buildings, metal structures सब डैमेज हो जाते हैं। ठीक है, नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड्स हैं वो भी यही काम करते हैं, बहुत सारी ब्रीदिंग सिस्टम को, अ, मतलब बहुत सारे डिजीजेस कॉज करता है रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड, और ब्रीदिंग सिस्टम को डैमेज कर देता है, अटैक करता है, और इसके अलावा ये भी एसिड रेन कॉज करता है। ठीक है, Carbon monoxide बहुत ही पॉइजनस गैस है जो कि बॉडी, हमारी बॉडी में जाके ब्लड में मिक्स हो जाती है और रेड ब्लड सेल्स को ऑक्सीजन कैरी नहीं करने देती। हमें पता है हमारे हर सेल को ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जहाँ हमारी बॉडी को ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाएगा वहाँ सफोकेशन हो जाएगी और अगर इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया तो डेथ भी हो सकती है। ठीक है, then next आता है carbon dioxide. Carbon dioxide poisonous नहीं बोलेंगे, लेकिन ये एक ग्रीन हाउस गैस है, राइट। अब ग्रीन हाउस गैसेस क्या करती हैं, ये जो सन की हीट है उसको ट्रैप कर लेती हैं। ठीक, ट्रैप कर लेंगी तो जितना ज़्यादा Fossil fuels, अ, बर्न होएगा उतना ज़्यादा सी ओ टू का अमाउंट बढ़ेगा एटमॉस्फेयर में और उतना ज़्यादा ये ग्रीन हाउस इफेक्ट होएगा, मतलब वो एनर्जी को ट्रैप करेगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग के चांसेस बढ़ जाएँगे। ठीक है, क्लियर हो गया। तो हमने इन सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया, इससे मुझे एक चीज तो समझ आ गई कि हमको Fossil fuels मतलब Coal और Petroleum को बहुत ही जुडिशियसली यूज करना है, इस तरह से कि हमारा भी काम हो जाए और फ्यूचर जनरेशन के लिए भी बच जाए। और इसके दो रीजंस हैं। क्या? सबसे पहला रीजन कि ये जो resources हैं ये लिमिटेड हैं, ठीक है, तो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएँगे। दूसरा रीजन, इसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि हम इसका यूसेज कम करें तो हमारा एनवायरनमेंट भी पोल्यूशन से बचा रहेगा। अच्छा, अब जितना ज़्यादा एक्सेसिव और इंडिस्क्रिमिनेट यूज़ हो रहा है ना Natural Resources का, इसकी वजह से हमारा एनवायरनमेंट जो है वो अफेक्ट हो रहा है डे बाय डे। तो अपने एनवायरनमेंट को बचाने के लिए हम कोई स्ट्रैटेजी क्या अपना सकते हैं, वो क्या है? थ्री आर्स की स्ट्रैटेजी। ठीक है, इसमें तीन चीजें आती हैं, क्या क्या? Reduce, Recycle and Reuse. ठीक है, Reduce का मतलब है कम करना। ठीक, तो जहाँ हम Natural Resources का यूसेज कम कर देंगे, उन, उन प्रैक्टिसेस को कम करके जिसकी वजह से उसकी वेस्टेज हो रही है, जैसे हम Electricity को वेस्ट नहीं करेंगे, कुछ भी अननेसेसरी लाइट्स या फैंस खुले होंगे तो हम बंद कर देंगे। ठीक है, हम, अ, अगर हम Electricity को सेव कर रहे हैं तो मतलब हम Coal को सेव कर रहे हैं, यूज कम कर दिया उसका, Coal ही तो यूज होता है ना Electricity को जनरेट करने के लिए। ठीक है, हम वाटर का रिप्लेसमेंट, सो सबसे पहला चीज हम क्या कर सकते हैं, Electricity सेव कर सकते हैं। दूसरा, हम वाटर का वेस्टेज को Reduce कर सकते हैं, कैसे कि अगर लीकी टैप्स हैं उसको रिपेयर करा दें। हम्म, हम LPG का यूसेज, Petroleum का कम कर सकते हैं, हम Solar cookers यूज कर सकते हैं उसकी जगह। ठीक है, LPG फूड बनाने, कुकिंग के लिए यूज होती है ना। ठीक, हम Petrol की जगह हम वॉक कर सकते हैं। ठीक है, मेरे को पास में जाना है, मैं वॉक करके या साइकिलिंग करके चली जाऊं अगर शॉर्ट डिस्टेंसेस कवर करने हैं। ठीक है, so and we can reduce the use of water resources and fertilizers. कैसे? हम फूड को वेस्ट ना करें। ठीक है, हम फूड को वेस्ट नहीं करेंगे तो क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा पानी और फर्टिलाइजर्स फूड के प्रोडक्शन में यूज होते हैं। तो ये Reduce करना, हमारी कुछ एक्टिविटीज जिस जो कि हमारी कुछ प्रैक्टिसेस जो कि हम कम कर सकते हैं, Reduce कर सकते हैं, जिसकी हेल्प से हमारा जो एनवायरनमेंट है, जो हमारे Natural Resources हैं वो सेव हो सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है Recycle. Recycle का क्या मतलब है कि हम कुछ ऐसे डिस्कार्डेड आइटम्स जैसे कि पेपर हो गया, प्लास्टिक हो गया, ग्लास हो गया, मेटल्स हो गए, ठीक है, हम इस, इनको अपने जो नॉर्मल गार्बेज है उससे सेपरेट कर लें। हमारा जो डोमेस्टिक वेस्ट है हम उसको सेग्रीगेट कर लें, डिवाइड कर लें, जिसमें हम कुछ ऐसी चीज़ें जिनको Recycle होना है उनको अलग रखें और जो बाकी वेस्ट है उनको अलग रखें। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ है रिसाइकलिंग का is to segregate our waste. ठीक है, we should segregate the non biodegradable from the biodegradable. तो ये वाला जो रिसाइकलिंग वेस्ट है इसको हम इंडस्ट्रीज, इनके रिस्पेक्टिव इंडस्ट्रीज में भेज सकते हैं ताकि फ्रेश पेपर, प्लास्टिक, ग्लास या मेटल के ऑब्जेक्ट्स बन सकें। ठीक है, Reuse जैसा कि नाम से लिखा है, using things again and again, उसको दोबारा यूज करना। जैसे आपको पता है अगर घर में हमारे यहाँ जैम की बॉटल आ रही है या बॉर्नवीटा का डब्बा आ रहा है तो हम क्या करते हैं, जब वो खाली हो जाता है उसे फेंक देते हैं क्या? नहीं, हमारी मम्मियाँ उसको साफ करके उसमें बाकी चीज़ें भर लेती हैं। जैसे कि क्या क्या भर सकते हैं उसके अंदर, पिकल्स भर दिया, स्पाइसेस भर दिए, salt, sugar, tea leaves, pulses, कुछ भी भर सकते हैं। ठीक है, अब पेपर एनवेलप्स होते हैं, पेपर एनवेलप्स को हम आ, मतलब इसका रिवर्स कर दें, इनसाइड आउट कर दें और हम उसको दोबारा यूज कर लें। ठीक, तो ये चीज आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर मैं Recycle और Reuse को कंपेयर करने लगूँ ना, तो reuse is better than recycle. क्यों? क्योंकि रिसाइकलिंग में फिर भी कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है किसी भी चीज़ को Recycle करने के लिए, लेकिन Reuse में कोई एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, लेकिन हाँ ये है कि हम कुछ आइटम्स हैं जिनको Reuse नहीं कर सकते, तो बहुत ही लिमिटेड हो जाता है वो चीज़। ठीक है, सो I hope आपको क्लियर हो गया है कि हमारे कौन-कौन से Natural Resources होते हैं, उनके डिटेल्स आपको पता है और आपको ये भी पता है कि हम अपने एनवायरनमेंट को कैसे सेव कर सकते हैं हमारी खुद की एक्टिविटीज़ के थ्रू। ठीक, I hope आपको ये वीडियो क्लियर हो गया है। अगर आपको कोई भी इशू है इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट या इस पर्टिकुलर चैप्टर से रिलेटेड, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, we will try to resolve. Thank you.